हेलो दोस्तों, मैं हूं Rishabh Chatterjee और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं jiofibre के बारे में। तो मैंने कुछ दिनों पहले एक वीडियो बनाया था jio fibre customer care service के बारे में कैसा है। तो अगर आप लोगों ने वो वीडियो को नहीं देखा है तो पहले वो वीडियो देख लीजिए, मैं लिंक छोड़ दूंगा डिस्क्रिप्शन में। तो उस वीडियो के बाद बहुत लोगों ने कमेंट सेक्शन में पूछा था और मुझे Instagram पे भी मैसेज किए थे कुछ questions related to Jio fibre. तो अगर आप मुझे कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं रिलेटेड टू jiofibre, आप मुझे मैसेज कर सकते हैं Instagram पे at the rate R C media house. तो आज के इस वीडियो में जो भी क्वेश्चंस थे सभी कुछ मैंने लिख दिया है और वन बाय वन आंसर करूंगा। और वीडियो को पूरा देखिए और अगर इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक करना मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए और मुझे Instagram पे फॉलो कीजिए at the rate R C media house. तो चलिए पहला क्वेश्चन लेते हैं, when did I take Jio fibre. तो jiofibre पहले मैंने कनेक्शन एक्चुअली लॉकडाउन के समय नहीं लिया था। बहुत लोगों को क्वेश्चन था कि लॉकडाउन में कैसे मिला jiofibre कनेक्शन, बट नहीं, लॉकडाउन में भी नहीं लिया, लॉकडाउन के बाद भी मैंने नहीं लिया। मेरा जियो कनेक्शन मैंने लिया था नवंबर ट्वेंटी नवंबर अक्टूबर नवंबर ट्वेंटी नाइनटीन को, आ, तभी फ्री वो लोग दे रहे थे कनेक्शन। उससे भी पहले मुझे लगता है टू थ्री मंथ्स फ्री दिए थे। तो I think so अक्टूबर या स्टार्टिंग अक्टूबर है, उससे थोड़ा आगे at least one one and half to two months free मिला था। तो तभी मैंने jiofibre लिया था फ्री ऑफर के समय, ठीक है। तो पहले मैंने पूरा फ्री यूज किया था। उसके बाद which plan do I have, तो पहले मैंने फ्री यूज किया, उसके बाद मैंने रिचार्ज नहीं किया था जनवरी फरवरी ये सब, जब जब से वो लोग बोले थे कि we make everyone go to paid plan, तब मैंने नहीं लिया था। उसके बाद जब लॉकडाउन हुआ तो उन्होंने एक ऑफर निकाला, जिनके पास भी jiofibre है, doesn't matter whether you have मतलब एक्टिव प्लान और नॉट, सबको ten M B P S hundred G B free दे रहे थे फॉर वन मंथ। तो तभी फिर से स्टार्ट किया jiofibre. मैंने तो राउटर को ऑफ ही कर दिया था, तो तब स्टार्ट किया था। उसके बाद recently last month just test करने के लिए, और क्योंकि मेरा प्राइमरी ब्रॉडबैंड का मतलब कोटा ख़त्म हो गया था तो इसलिए इसको मैंने स्टार्ट किया। तो अभी के लिए वन मंथ ऑलमोस्ट होने जाना है और एक वीक में हो जाएगा। तो अभी के लिए सिल्वर प्लान पे है और इसका cost around with G S T one thousand something change आया। तो did you get the set top box? तो ये सेट टॉप बॉक्स के बारे में ही वो कस्टमर वाला कस्टमर सर्विस फीडबैक वाला रिव्यू था, बहुत प्रॉब्लम हुआ था। अगर आपको जानना है तो वो वीडियो देख लीजिए जो मैंने पहले भी बोला है। तो at the end of the day क्या मुझे सेट टॉप बॉक्स मिला कि नहीं? हाँ, मिल गया, अभी चल रहा है। अगर आप सेट टॉप बॉक्स का रिव्यू देखना चाहते हैं, मेरा ओपिनियन कैसा लगा मुझे, तो कमेंट सेक्शन में बोल दीजिए, अगर बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया और आप देखना चाहते हैं तो डेफिनेटली मैं अपना ओपिनियन बता दूंगा कैसा लगा मुझे और क्या is it really worth it. Next, how is the set top box. तो ये सेट टॉप बॉक्स के बारे में आप अगर जानना चाहते हैं, अभी के लिए it's good, but बहुत चीज़ है जो मुझे एक्चुअली आपके साथ शेयर करना है, तो अगर आप इंटरेस्टेड रहेंगे तो डेफिनेटली मैं शेयर करूंगा। कमेंट में बोलिए अगर आपको देखना है तो हम ज़रूर बनाएंगे। उसके बाद which router do you have. तो अभी के लिए जब जियो ने स्टार्ट किया था jiofiber, तब आपने सुना होगा दो राउटर चल रहा था, एक कुछ वाइट कलर का था, एक ब्लैक कलर का था। अभी सभी को ब्लैक वाला ही दे रहे हैं और ये डुअल डुअल बैंड राउटर नहीं है, ये सिंगल बैंड राउटर है टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ का। तो that's really मतलब ऑप्शन मैं पूछा था कि डुअल बैंड का ऑप्शन है कि नहीं, मुझे डुअल बैंड लेना है, नहीं, खाली सिंगल बैंड वाला था टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़। अगर आप वाईफाई पे चलाते हैं, no matter whatever your plan, इसका max speed fifty to sixty M B P S ही आता है। उससे ज़्यादा कभी कभी मतलब कोई हाई एंड फ़ोन्स रहा तो उसमें थोड़ा ज़्यादा स्पीड आता है, पर नॉर्मल बजट फ़ोन्स में तो इतना ही मतलब आता है, फिफ्टी सिक्सटी मैक्स। टीवी पे चला है, कंप्यूटर में मैक्स इतना ही आता है। उसके बाद how is the speed. So speed के बारे में ऑलरेडी बोल दिया, fifty sixty max on WiFi and around ninety five M B P S on Ethernet, क्योंकि मेरा hundred M B P S plan ही है। Did you face any connectivity issues? तो कनेक्टिविटी इश्यूज इसका बेसिकली क्वेश्चन आया था क्योंकि कल बहुत लोगों ने jiofiber का ट्विटर पे कमेंट कर रहे थे कि उनका बेसिकली नॉर्थ इंडिया में jiofiber डाउन था। बहुत सारे आर्टिकल्स भी आए थे कि jiofiber डाउन है बहुत सारे पार्ट्स में। तो अगर आपके पास jiofiber है तो आप मुझे बताइए क्या आपने कोई प्रॉब्लम फेस किया कल या नहीं। बोले तो थे अकॉर्डिंग टू कंपनी की थ्री फोर आवर्स में ठीक कर देंगे। हमारा सिचुएशन कैसा था, तो मैंने शाम को चला था jiofiber वाया इथरनेट, कोई उतना प्रॉब्लम नहीं था, एकदम नॉर्मली चल रहा था। रात को थोड़ा सा कनेक्टिविटी इश्यूज हो रहा था वाया इथरनेट, वाईफाई में भी वैसे ही चल रहा था, कोई डिफरेंस नहीं था। थोड़ा कभी स्पीड थोड़ा स्लो हो रहा है, फास्ट हो रहा है, स्लो हो रहा है, फास्ट हो रहा है, बट डाउन कंप्लीटली नहीं था बैंगलोर में। आर्टिकल में पढ़ा था कि बहुत लोग बैंगलोर में भी बोल रहे थे कि डाउन है, बट मी पर्सनली मैंने डाउन तो फेस नहीं किया। हाँ, थोड़ा सा फ्लक्चुएशन हो रहा था स्पीड का, बट चल रहा था।
एकदम डाउन तो नहीं हुआ था, बट बहुत लोगों का बेसिकली नॉर्थ इंडिया में ज़्यादा था क्योंकि मुंबई में कुछ अंडर सी केबल्स है उसमें कुछ प्रॉब्लम हो गया था, तो उस वजह से नॉर्थ इंडिया में ज़्यादातर जगह में पूरा डाउन था। और jiofibre मैंने आगे ही बोला है कस्टमर केयर सर्विस कैसा है, तो लाइव चैट ये सब ऑप्शन में कुछ रिप्लाई नहीं देते पर्सन, वो खाली ऑटोमेटेड रहता है, तो ये तो डिफरेंट प्रॉब्लम हो गया, तो कोई रिप्लाई नहीं दे रहा था। ट्विटर में कुछ कुछ लोगों को रिप्लाई दे रहे थे, वो भी वही ऑटोमेटेड की send your this number tell your this काम कर रहे थे कि पता नहीं। आप मुझे बताइए अगर आपको ऐसा कोई प्रॉब्लम हुआ था jiofibre में कि अभी सॉल्व हो गया है कि नहीं। बोल तो रहे थे कि थ्री फोर आवर्स में हो जाएगा, बट मुझे तो कोई प्रॉब्लम लगा नहीं, सो मैं बोल नहीं सकता सॉल्व हुआ है कि नहीं अभी तक। तो बस यही सारे क्वेश्चंस थे अभी के लिए jiofibre. ओवरऑल अभी तक एक्सपीरियंस कैसा रहा, तो प्लान्स कॉस्टली है। हमारा दूसरा इधर कॉम्पिटिटर्स आप देखिए ब्रॉडबैंड का, तो there are options. ऐसा मैं जियो में कुछ भी ऐसा नहीं है which is because of which I say हाँ आप जियो लीजिए, सभी मतलब एक ही लेवल पे लेवल प्लेइंग फील्ड में है। I would say some broadbands are offering something that according to me as a YouTube creator does make me go to that broadband instead of Jio. Jio में सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो है ये है अपलोड का। अगर आपको अपलोड के बारे में एक वीडियो चाहिए तो वो भी बना दूंगा, बस कमेंट कीजिए, जो भी वीडियो चाहिए कमेंट कीजिए, ज़्यादा लोग बोलेंगे तो डेफिनेटली मैं बनाऊंगा। तो वो है। प्राइसिंग वाइज थोड़ा एक्सपेंसिव ही है। उसके बाद राउटर भी डुअल बैंड नहीं देते, सिंगल बैंड देते हैं, ठीक है फ्री देते हैं, बट स्टिल अभी के ज़माने में डुअल बैंड देना था, सिंगल बैंड क्यों दे रहे पता नहीं। It's like suppose आपके पास फ़ोन है, ठीक है, अभी फोर जी चल रहा है राइट, और आपको थ्री जी फ़ोन देते हैं, चलेगा तो थ्री जी फ़ोन भी, मैं जियो नेटवर्क पे नहीं चलेगा, बट let's say Airtel वाले लोग दे रहे थे थ्री जी फ़ोन, चलेगा थ्री जी फ़ोन भी, बट अभी ज़माना है फोर जी का और आप थ्री जी फ़ोन दे रहे तो कैसे चलेगा भाई। वैसे ही अभी ज़माना है ड्यूअल बैंड का, वाईफाई सिक्स चल रहा है, स्पीड्स इंक्रीज हो रहा है और आप दे रहे हैं सिंगल बैंड। नो मैटर, हो सकता है मेरा hundred M B P S plan है, फिर भी आपको ड्यूअल बैंड देना ही चाहिए। और सबसे बड़ा प्रॉब्लम मैंने क्या देखा ये jiofibre का, इनका प्रीव्यू ऑफर था ना फ्री में। हाँ, फ्री ऑफर क्यों देते हैं कि आप यूज करते हैं फिर आपको लगता है हाँ ये तो अच्छा है, फिर आप पेड में जाते हैं क्योंकि आप उसके बिना रह नहीं सकते। अभी jiofibre जब फ्री लिए दे रहे थे दे रहे थे single band router. Single band router का मैक्सिमम स्पीड कितना होता है? Fifty sixty M B P S. ज़्यादातर जगह जिनके पास ऑलरेडी ब्रॉडबैंड है उनको कितना स्पीड मिलता है? Fifty sixty M B P S ही मिलता है। हम लोग मतलब एटलीस्ट साउथ इंडिया में जहाँ भी कनेक्टिव ब्रॉडबैंड मतलब अच्छे कंपनीज हैं इनको बहुत हंड्रेड एम बी पी एस तो मिनिमम मिलता है ऑन वाईफाई, मिनिमम। इससे ज़्यादा भी सभी को मिलता ही मिलता है अगर अच्छा ब्रॉडबैंड कनेक्शन है। हम लोग बैंगलोर में देखे हंड्रेड एम बी पी एस बहुत जगह मिलता है, तो fifty sixty M B P S is just nothing for us. तो वो तो ख़त्म हो गया, स्पीड के तो बात ही ख़त्म हो गई। वाईफाई राउटर अच्छा नहीं दे रहे, उसके ऊपर मैक्सिमम स्पीड कितना दे रहे थे फ्री में? Hundred M B P S. हाँ बोल सकते हैं फ्री में दे रहे थे, जो दे रहे हैं वही ले लो, बट फ्री में दे रहे थे क्यों? ताकि हम पेड ले सके ना। फ्री में दे रहे थे तो speed one G B P S देना चाहिए था, four hundred five hundred M B P S देना चाहिए था, ताकि वो स्पीड देख के हमको लगे वाह क्या स्पीड है भाई, हमारा पास जो अभी ब्रॉडबैंड है उसमें इतना आता ही नहीं, इसमें कितना अच्छा आ रहा है, क्या स्पीड है। वो देख के हो सकता है मैं लेता paid plan. But single band router दे रहे थे, वाईफाई में speed fifty sixty M B P S आ रहा था, तो ये देख के फिर प्राइसिंग भी ज़्यादा रखे, तो ये सब देख के मुझे, इसलिए मैं पहले लिया ही नहीं पेड प्लान। अभी क्योंकि मुझे ज़रूरत था इसलिए ही मैंने लिया और अभी मैं आपके साथ शेयर भी कर सकता हूँ। बट खाली टेस्टिंग के लिए मैं हो सकता है नहीं भी लेता jiofibre, अभी ज़रूरत था इसलिए लिया। तो बहुत सारी चीज़ jiofibre को इम्प्रूव करना ही पड़ेगा if they want to excel. देखिए जब जियो सिम आया था तब एकदम रेवोल्यूशन जैसे हुआ था, बट जब ये jiofibre आया हम सब सोच रहे थे वो कितना करेगा, कितना सब एकदम पूरा चेंज कर देगा मार्केट को। मैं तो देख रहा था ट्विटर पे क्या शेयर किए, आर्टिकल्स क्या आया नया, देखने के बाद सब खत्म, नॉर्मल जैसे था, प्राइस भी ज़्यादा था, डेटा भी कम था, स्पीड भी कुछ ज़्यादा नहीं दे रहे थे, तो ओवरऑल एक मतलब फ्लॉप शो जैसे ही था। अभी भी कुछ चेंज नहीं हुआ है, वैसे ही है। चलिए देखते हैं कुछ इम्प्रूव करते हैं कि नहीं। बट ओवरऑल उनका जो प्रीव्यू ऑफर था, मैं सुना था आगे मतलब वन ईयर अगो या स्टार्टिंग ट्वेंटी नाइनटीन में जब खाली सिलेक्टेड एरियाज में jiofibre थे तब बहुत अच्छा स्पीड दे रहे थे, राउटर भी अच्छा दे रहे थे। बट लेटर ऑन जब पब्लिकली थोड़ा मतलब कमर्शियली रोल आउट करने लगे उसके बाद सब कुछ ख़त्म जैसे ही हो गया। बट देखते हैं इम्प्रूव होता है कि नहीं। अभी के लिए फर्स्ट इंप्रेशंस तो जो मैं बोला अभी यही मेरा इंप्रेशन है।
देखते हैं कितना इम्प्रूव होता है। बट बस ये आपके साथ शेयर करना था, थोड़ा बड़ा हो गया वीडियो बट सब कुछ शेयर कर दिया। लाइक करना इंफॉर्मेटिव लगा तो। Instagram पे मुझे फॉलो कीजिए at the rate R C media house, Twitter पे भी at the rate R C media house, Facebook पे YouTuber Rishabh Chatterjee, W W W dot Facebook dot com slash the Rishabh Chatterjee. आज के लिए इतना ही, फिर से अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye and stay safe.